नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, यह एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है हमारे UP PCS Test Series के पीडीएफ PAID GROUP की। तो इस PAID GROUP को ज्वाइन करने के लिए आपको हमारे WhatsApp नंबर nine zero double four double eight three nine two nine पर हाय या हेलो कुछ भी लिख करके भेजना होगा। बाकी की सभी जानकारी या सभी चीज़ें आपको जो है वहाँ पर प्रोवाइड करवा दी जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं फिलहाल Test_Series को। देखिए, ये हमारा जो है यूपी पीसीएस के Test_Series का डिस्कशन हो रहा है, जहाँ पर आज हम बात करेंगे टेस्ट नंबर तीन की। और टेस्ट नंबर तीन का आज यह हमारा Day 1 होगा। थोड़ा सा परिवर्तन किया गया है, अब प्रतिदिन जो है आपको दो लेक्चर देखने को मिलेंगे। एक लेक्चर आपको सुबह मिल जाएगा और दूसरा लेक्चर आपको शाम को मिल जाएगा। कोशिश यही होगी कि दोनों लेक्चर का टाइम में डिफरेंस जो है वह करीब करीब बारह घंटे का हो, यानी कि सुबह या अगर नौ बजे मिलेगा तो रात में भी नौ बजे आपको दूसरा लेक्चर मिल जाएगा। प्रश्नों की संख्या भी कम की गई है, प्रति लेक्चर अब पच्चीस प्रश्न आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ऐसा इसलिए किया गया क्योंकि लेक्चर्स जो हैं वह पचास क्वेश्चन जब होते हैं उनको समझने और समझाने में जो टाइम होता है वह बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो फिलहाल थोड़ा सा आप लोगों का समय बचेगा और आप लोग दो टुकड़े में आराम से लेक्चर्स को देख सकते हैं। यह जो आज का टेस्ट है यह जो है कंप्लीट जीएस के पेपर फर्स्ट का टेस्ट होगा। इसमें जो है बात की गई है सभी सब्जेक्ट को, सभी सब्जेक्ट की, यानी कि इसमें आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी सारे सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। फिलहाल यह जो हमारा पहला प्रश्न है इसके लिए आप लोग अपने सामने एटलस जरूर रख लीजिए और वहाँ पर जो है वर्ल्ड के फिजिकल मैप को, वर्ल्ड के पॉलिटिकल मैप को खोल के रख लीजिए, तभी चीज़ें आपको समझने में आसानी होगी। तो प्रश्न पर बढ़ें उसके पहले एक और सूचना है आपके लिए, जो दृष्टि आई एस का हमारा प्रीलिम प्रैक्टिस सीरीज चल रहा था उसको जो है कल से कंटिन्यू किया जाएगा। वहाँ पर प्राचीन भारत का भी डिस्कशन चल रहा है। अगर यह कल से नहीं कंप्लीट हो पाया, शुरू कर किया जा पाया तो परसों से हर हाल में इसको शुरू कर दिया जाएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो प्रीलिम प्रैक्टिस सीरीज, आप उसको छोड़िएगा मत। आपके पीसीएस की परीक्षा के लिए बहुत डिटेल और बहुत अच्छे से चीज़ें उसमें प्रश्नों के माध्यम से दी और समझाई गई हैं। और अभी तक जिन्होंने नहीं देखा है वे जा करके बाकी के लेक्चर्स कंप्लीट कर लेंगे। फिलहाल यहाँ पर जो पहला प्रश्न है यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित जलधाराओं में कौन सी गर्म जल धाराएं हैं। मैप खोले रहिएगा एटलस में वर्ल्ड के फिजिकल पॉलिटिकल मैप को, ठीक है। पहला ऑप्शन है फाकलैंड, दूसरा ब्राजील, तीसरा लेब्राडोर और चौथा कनारी। कूट है ए तीन एवं चार, बी दो एवं तीन, सी केवल दो या फिर डी एक तीन एवं चार। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर दो। यहाँ पर दिए गए विकल्पों में सिर्फ और सिर्फ ब्राजील की धारा जो है यह गर्म जलधारा है। ब्राजील की धारा जो है आपको दक्षिणी अटलांटिक महासागर में देखने को मिलेगी और यह ब्राजील के पूर्वी तट से कुछ इस प्रकार नीचे की तरफ आती हुई जल धारा है, ठीक है। ब्राजील के पूर्वी तट पर आपको दिखेगी दक्षिण अटलांटिक में यह ब्राजील की गर्म जल धारा। बात करते हैं दूसरी धारा की, यानी कि जो बाकी तीन धारा हैं तो बारी बारी से इनके बारे में बात करते हैं। फाकलैंड की जलधारा के बारे में बात करते हैं जो कि एक ठंडी जलधारा है।
यह जलधारा जो है आपको दक्षिण अमेरिका में, यहाँ पर जो अर्जेंटीना का मैप देखेंगे तो अर्जेंटीना के पूर्वी तट पर कुछ इस प्रकार ऊपर की ओर जाती हुई दिखती है। यह इस प्रकार से यहाँ से जाती है। जलधाराओं को लेकर के एक आपको अलग से लेक्चर दे दिया जाएगा, मैं सोच रहा हूँ थोड़ा आसानी होती है चीज़ों को समझने में फिर, ठीक है। वहाँ मैप रहेगा और मैप से आप आसानी से समझ जाएंगे। अगर टाइम मिलेगा तो ज़रूर उसके लिए लेक्चर बना जाएगा। फिलहाल यहाँ समझिए कि जो फाकलैंड की जलधारा है यह भी आपकी दक्षिणी अटलांटिक महासागर में बहती है, ठीक है, अटलांटिक महासागर में बहती है और यह अर्जेंटीना के पूर्वी तट से होकर के गुजरती है। यह जो है ठंडे जल की धारा है फाकलैंड की जलधारा। नेक्स्ट बात करते हैं लेब्राडोर की जलधारा की जलधारा की। तो आप अब चलिए दक्षिण अमेरिका के बजाय उत्तरी अमेरिका में, यहाँ पर आप कनाडा वाले हिस्सा के थोड़ा सा और उत्तर पूर्व में जाएंगे तो आपको यहाँ पर लेब्राडोर सी देखने को मिलेगा। यहीं लेब्राडोर सी के बगल में आप ग्रीनलैंड या और कनाडा के बीच में जो है लेब्राडोर सी है, यहीं से आपको एक जलधारा बहती हुई दिखेगी जो कि एक ठंडे जल की धारा है। शॉर्ट में अगर बात करें तो लेब्राडोर की जलधारा जो है वह उत्तरी अटलांटिक महासागर में बहती है और यह एक ठंडे जल की धारा है। नेक्स्ट बात करते हैं कनारी जलधारा की। तो कनारी जलधारा भी ठंडे जल की धारा है और यह भी उत्तरी अटलांटिक महासागर में बहती है। इस कनारी जलधारा को देखने के लिए आप जो है उत्तरी अटलांटिक महासागर के पश्चिमी किनारे पर जब जाएंगे तो वहाँ पर आपको यूरोप देखने को मिलेगा। यूरोप में आप स्पेन को देखिए, स्पेन और अफ्रीका यहाँ से गुजरती है कनारी की जल धारा जो कि एक ठंडे जल की धारा है। फिर से आपको शॉर्ट करके बता दूं तो फाकलैंड, लेब्राडोर, कनारी यह तीनों जो है ठंडे जल की धाराएं हैं और ब्राज़ील जलधारा जो है गर्म जल की धारा है। फाकलैंड और ब्राज़ील की जलधारा जो है यह दक्षिण अटलांटिक महासागर में बहती है, तो कनारी कनारी और लेब्राडोर की जलधारा जो है यह आपके उत्तरी अटलांटिक महासागर में बहती है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि उपनिषद काल में राजा जनक एक और चीज़ है, लाइक करने के लिए मैं बोलता नहीं हूँ तो आप लोग लाइक भी नहीं करते हैं, थोड़ा लाइक करते चला करिए। और जो प्रश्न पूछा जा रहा है ना उसको कमेंट जरूर किया करिए ताकि जो गलत आंसर हो उसका सही आंसर आपको दिया जाए। यदि आप सही आंसर देंगे तो मेरी तरफ से एक लाइक जरूर मिलेगा आपको। तो यहाँ बताइए कि उपनिषद काल में राजा जनक शासक थे, ए पांचाल के, बी कैकेय के, सी विदेह के या फिर डी काशी के। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, राजा जनक जो है वह विदेह के शासक थे। पांचाल के शासक की बात करें तो पांचाल के शासक का नाम था प्रवाहण प्रवाहण जा बलि, ठीक है। उपनिषदों में इन शासकों के बारे में वर्णन किया गया, पांचाल के के विदेह और काशी के शासकों के बारे में बताया गया, जिसमें पांचाल के शासक को बताया गया प्रवाहण जाबली, विदेह के शासक राजा जनक थे, तो केकेय के शासक थे अश्वपति, ठीक है, कैकेय के शासक थे अश्वपति। और सबसे अंत में काशी के जो शासक उपनिषदों में बताया गया है वह था अजात शत्रु, ठीक है। उपनिषदों में अजात शत्रु को काशी का शासक, केकेय का शासक अश्वपति को, पांचाल का शासक प्रवाहण जाबली को और विदेह का शासक राजा जनक को बताया गया है। नेक्स्ट निम्नलिखित अभिलेखों में से किस एक को नहरों की जानकारी देने वाला प्रथम अभिलेख माना जाता है? ए रुम्मन देवी रुम्मिनदेई स्तंभ लेख, सी हाथी गुम्फा अभिलेख, डी ए, सी जूनागढ़ अभिलेख या फिर डी इनमें से कोई नहीं। चलिए देखिए, कलिंग चेदी वंश के कलिंग शासक राजा खार कलिंग के चेदी वंश के शासक राजा खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख को जो है नहरों के बारे में जानकारी देने वाला प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य भी माना जाता है। इसमें जो है नंदवंशी शासक महापद्मनंद के द्वारा, किसके द्वारा? नंदवंशी जो शासक था ना, नंदवंश का जो शासक था महापद्मनंद, इसके द्वारा जो है कलिंग में नहर खुदवाए जाने का उल्लेख किया गया है। या हाथी गुम्फा अभिलेख किसके बारे में जानकारी देता है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख से हमको कलिंग के चेदी वंश के शासक खारवेल के बारे में बहुत विस्तार पूर्वक जानकारी देखने को मिलती है। इसी हाथी गुम्फा अभिलेख को नहरों का प्रथम अभिलेखी साक्ष्य भी माना जाता है, जिसमें जिक्र किया गया था कि जो नंदवंश का शासक था महापद्मनंद, उसने कलिंग में नहर भी खुदवाई थी। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि गुप्त काल में अग्रहार एक प्रकार था। ए सिंचाई कर का, बी मंदिरों एवं ब्राह्मणों को दान में प्रदत्त भूमि का, सी एक प्रकार का यंत्र जो सिंचाई के काम आता था, या फिर डी एक जासूस जो राजा को राज्य गतिविधियों के संबंध में जानकारी देता था। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, मंदिरों एवं ब्राह्मणों में ब्राह्मणों को दान में प्रदत्त भूमि को जो है गुप्त काल में अग्रहार कहा जाता था और इस पर जो है राज्य राजस्व नहीं वसूला जाता था राजा के द्वारा। हालांकि जो अग्रहार में रहने वाले अन्य सामान्य निवासी थे, जिनको जो पहले से उस क्षेत्र में रहते थे, वे उनसे कर जो है ये मंदिर या फिर ब्राह्मण लोग वसूल सकते थे, ठीक है, लेकिन राजा को उस कर का भुगतान इनके द्वारा नहीं किया जाता था। फिलहाल यहाँ बताइए, कवि बाणभट्ट बाणभट्ट की कृति से किस एक सम्राट के समय की विस्तृत सूचना प्राप्त होती है? A Harsha, B Yashovarman, C Nandavardhan या फिर डी गोपाल वर्म गोपाल गोपाल वर्मन कह रहा हूँ। चल, यहाँ जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। बाणभट्ट ने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था हर्ष चरित्र। यह आपको याद होगा तो आप आसानी से आंसर लिख देंगे। हर्ष चरित्र की रचना, हर्ष में जब नाम ही है हर्ष चरित्र तो किसका चरित्र बताया गया होगा? हर्ष का ही बताया गया होगा, ठीक है। किसने लिखा था? बाणभट्ट ने लिखा था। आइए यहाँ बताइए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित है। एक तरफ जो है मठ है और दूसरी तरफ उन मठों के संबंध उन मठों से संबंधित प्रदेश हैं। तो सुमेलित करवाने वाले प्रश्नों को आप ही लोग पढ़ते हैं तो जल्दी से पढ़िए और वीडियो को पॉज करके ऐसे प्रश्नों को पढ़ा करिए।
फिलहाल अब तक आपने वीडियो पॉज करके अपना आंसर टिक कर लिया। देखिए मैं इसलिए नहीं पढ़ता हूँ क्योंकि मैं बोलूँगा कि श्रृंगेरी कर्नाटक, ज्योतिर्मठ हिमाचल प्रदेश, पुरी उड़ीसा, द्वारका गुजरात, तो ऐसा लगता है जैसे मैं बता रहा हूँ इनके बारे में। फिर जब मैं दोबारा से इन्हीं सब चीज़ों को बताता हूँ तो आप लोग कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैं मैच द फॉलोइंग वाले प्रश्नों को मैं नहीं पढ़ता हूँ। फिलहाल यहाँ पर आप लोग का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, ज्योतिर्मठ हिमाचल प्रदेश में नहीं है, ज्योतिर्मठ जो है वह यूके में है, लंदन वाला यूके नहीं, उत्तराखंड वाला यूके। ठीक है, देखिए श्रृंगेरी मठ जो है वह कर्नाटक में है, ज्योतिर्मठ उत्तराखंड में, पुरी जो है वह उड़ीसा में है और द्वारका जो है यह गुजरात राज्य में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं, याद कर लीजिएगा, भूलिएगा मत। यहाँ पूछा जा रहा है कि इल्बर्ट बिल का संगठित रूप से विरोध करने के लिए अंग्रेजों या यूरोपियों ने किस एक संगठन की स्थापना की थी? A European Association, B European Defence Association, C British Association या फिर D anti Ilbert anti Ilbert Association. चलिए इसका जो सही आंसर है वह है option number pen, option number B, European Defence Association का गठन किया गया था अंग्रेजों के द्वारा इल्बर्ट बिल का संगठित रूप से विरोध करने के लिए। इल्बर्ट बिल जो है वह लॉर्ड रिपन के काल में अट्ठारह सौ तिरासी में लाया गया था, जिसमें जो है भारतीय जजों को भी यह अधिकार दे दिया गया था कि वह भी अंग्रेजों या फिर यूरोपीय लोगों के मामलों की सुनवाई कर सकता है, और इसी का विरोध किया गया था यूरोपियन डिफेंस एसोसिएशन को बना करके अंग्रेजों और यूरोप के यूरोप के निवासियों के द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पूछा जा रहा है कि अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत को सर्वप्रथम सरकारी नीति के रूप में लागू किया गया था। ए लॉर्ड ऑकलैंड ने, सी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, सी लॉर्ड डलहौजी ने या फिर डी इनमें से कोई नहीं। इल्बर्ट बिल का समय याद रखिएगा, ठीक है, अठारह सौ तिरासी। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, लॉर्ड ऑकलैंड ने जो है सर्वप्रथम सरकारी नीति के रूप में अधोमुखी निस्पंदन के सिद्धांत को लागू किया था। ठीक है, अधोमुखी निस्पंदन का सिद्धांत कहता क्या है कि जैसे मान लीजिए आप चाय छानते हैं, ठीक है, चाय पत्ती अगर बढ़िया हुई या चाय पत्ती का रंग गाढ़ा हुआ तो नीचे का पानी या फिर नीचे की चाय जो है वह थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है। ठीक है, चाय पत्ती इस धीरे धीरे छन के। यह एक सामान्य चीज़ है जो मैं आपको बता रहा हूँ, इसको अब ऐसे समझिए। ऐसा कहा गया कि जैसे कि कुछ उच्च वर्ग के लोगों को शिक्षित कर लिया जाए समाज में, ठीक है, उच्च वर्ग के लोग शिक्षित हो जाएं, बाद में शिक्षा जो है इन्हीं लोगों के माध्यम से निचले वर्ग के लोगों को भी अपने आप पहुंच जाएगी। इसी सिद्धांत को कहा गया अधोमुखी अधोमुखी निस्पंदन का सिद्धांत। पर्टिकुलर अगर लैंग्वेज में बात करें तो यह इस अधोमुखी निस्पंदन सिद्धांत का अर्थ था कि शिक्षा समाज के उच्च वर्ग को दी जाए, इस वर्ग से छनकर ही शिक्षा का असर जन सामान्य तक पहुंच जाएगा। ठीक है, और इस प्रकार की नीति को सर्वप्रथम लागू किया था लॉर्ड ऑकलैंड ने। इनका कार्यकाल जरा बताइए तो कब से कब तक का था?
नेक्स्ट, और एक बहुत ही प्रसिद्ध सिद्धांत के लिए प्रसिद्ध हैं लॉर्ड ऑकलैंड या नीति के लिए, तो बता दीजिएगा कमेंट करके किस नीति या सिद्धांत के लिए लॉर्ड, लॉर्ड ऑकलैंड प्रसिद्ध हैं। यहाँ पूछा जा रहा है, एक कथन दिया हुआ है, नीचे इनसे संबंधित व्यक्तियों को दिया गया है, बताना है कि यह कथन जो है किस व्यक्ति के द्वारा दिया गया था। कथन है कि अंग्रेज भिखारी से अधिक घृणा करते हैं और मैं सोचता हूँ कि भिखारी घृणा के, घृणा के पात्र हैं भी। आपको बताना है कि उपर्युक्त कथन किससे संबंधित है। ऑप्शन है ए लाला लाजपत राय से, बी बिपिन चंद्र पाल से, सी बाल गंगाधर तिलक से या फिर डी गोपाल कृष्ण गोखले से। इन तीनों को संयुक्त रूप से लाल बाल पाल बुलाया जाता था, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल और बाल गंगाधर तिलक को। ठीक है, फिलहाल यहाँ का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, लाला लाजपत राय जो है एक गर्म दल के थे, ठीक है, उग्र राष्ट्रवाद के समर्थक थे। ये तीन के तीनों ही, बिपिन चंद्र पाल हों चाहे बाल गंगाधर तिलक हों या लाला लाजपत राय हों या फिर आदि अन्य नेता हों। और इन्हीं में से लाला लाजपत राय ने अंग, कांग्रेस की जो है याचना की नीति की आलोचना करते हुए, कांग्रेस का क्या रूल था उस समय, अनुनय विनय करके है जो है अंग्रेजों को मनाने का प्रयास करते थे। तो इसी याचना की नीति का आलोचना, आलोचना करते हुए लाला लाजपत राय ने यह कथन दिया था कि अंग्रेज जो है वह भिखारियों से अधिक घृणा करते हैं और मैं सोचता हूँ कि भिखारी घृणा के पात्र हैं भी। फिलहाल नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि अब्दुल हमीद लाहौरी जो एक राजकीय इतिहासकार थे, किस मुगल शासक के दरबार में रहते थे? A Akbar, B Aurangzeb, C Shahjahan या फिर डी मोहम्मद शाह। चलिए देखिए, अब्दुल हमीद लाहौरी द्वारा एक मशहूर उपन्यास या ग्रंथ लिखा गया था या फिर कुछ कह लीजिए आप लोग, उसका नाम था पादशाह नामा। एक पुस्तक थी जिसका नाम था पादशाह नामा। इस पादशाह नामा में शाहजहां के प्रारंभिक 20 वर्षों के शासनकाल के शासनकाल के घटनाक्रमों को बताया गया है। तो जाहिर सी बात है अब्दुल हमीद लाहौरी जो है वह शाहजहां काल के दर, शाहजहां के दरबारी कवि या राजकीय इतिहासकार थे। किसके? राजकीय कवि नहीं थे, शाहजहां के राजकीय इतिहासकार थे अब्दुल हमीद लाहौरी। इन्होंने पादशाह नामा के ग्रंथ की रचना की जिसमें शाहजहां के आरंभिक 20 वर्षों के शासनकाल को बताया गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? तो बताइए कमेंट करके। अरे कमेंट नहीं करना, यहीं पर पढ़िए और बताइए कि कौन सा सही सुमेलित है। वीडियो को पॉज करके बताइए भाई, इतना इंतजार मत करवाया करिए। चलिए फिलहाल इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, यानी कि सभी के सभी सही सुमेलित हैं। भारतीय पत्रकारिता का, पत्रकारिता का राजकुमार जो है क्रिस्टोफर दास पाल को कहा जाता था। भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता चार्ल्स मेटकाफ को कहा जाता था और देसी भाषा समाचार अधिनियम 1878 को लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में लाया गया था। ठीक है, फिर से बता दूं तो भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार जो है क्रिस्टोफर, क्रिस्टोदास पाल को कहा जाता था। भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता चार्ल्स मेटकाफ को कहा जाता था और देसी भाषा समाचार पत्र अधिनियम 1878 को लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में लाया गया था।
नेक्स्ट यहाँ बताइए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित सूफी संतों में से कौन एक अपने उदार एवं सहिष्णु दृष्टिकोण के कारण महबूब ए इलाही के नाम से प्रसिद्ध थे? A Moinuddin Chishti, C B Nizamuddin Auliya, C Sheikh Shahabuddin या फिर डी बख्तियार काकी। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, ख्वाजा ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया को उनके उदार एवं सहिष्णु दृष्टिकोण के कारण महबूब ए इलाही भी कहा जाता था। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया जो है वह चिश्ती सिलसिला के सूफी संत थे। किस सिलसिले के? चिश्ती सिलसिले के सूफी संत थे ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अगले प्रश्न की। पूछा जा रहा है निम्न कथनों पर विचार कीजिए और पहला कथन है कि कर्नाटक का प्रथम युद्ध सेंट थोमे के या सेंट टोमे, इसको पढ़ा करिए, गलत लिखा हुआ है, सेंट टोमे, यहाँ देखिए सेंट टोमे या सेंट थोमे के युद्ध के लिए स्मरणीय है। दूसरा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई फ्रांसीसियों से प्राप्त किया था। सत्य कथन आपको चुनना है, ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी दोनों एक और दो, या फिर डी न तो एक न ही दो। चलिए यहाँ पर जो सही कथन है वह है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, प्रथम कर्नाटक युद्ध को सेंट टोमे युद्ध या सेंट थोमे युद्ध के नाम से भी जाना जाता था और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने बम्बई को फ्रांसीसियों से नहीं, बम्बई को पुर्तगालियों से प्राप्त किया था। जब एक पुर्तगाली राजकुमारी का विवाह ब्रिटेन के राजकुमार से हो गया था तो दहेज स्वरूप बम्बई को उनको गिफ्ट दे दिया गया था। ठीक है, बताइए, उपनिवेश राज्य हमारा, क्षेत्र हमारा, गिफ्ट कोई और कर रहा था एक दूसरे को। ठीक है, तो बम्बई को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया का बम्बई को जो है अंग्रेजों को गिफ्ट दिया गया था पुर्तगालियों के द्वारा, जिन्हें बाद में उस सम्राट ने जो है, उस राजकुमार ने जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कुछ मासिक किराए पर बम्बई को दे दिया था। वह मासिक किराया कितना था यह आप कमेंट करके बताइए, काफ़ी चर्चा का विषय रहता है वह मासिक किराया, प्रश्नों में सीधा सीधा पूछा जाता है। बात करते हैं कर्नाटक युद्धों के बारे में, तो देखिए कर्नाटक में तीन युद्ध हुए थे। प्रथम कर्नाटक युद्ध का काल था 1746 से 1748 और इसी युद्ध को जो है सेंट टोमे युद्ध के नाम से भी जाना जाता था। इस युद्ध का, इस युद्ध का अंत जो है एक्स ला सैपल की संधि के परिणाम स्वरूप हुआ था और इस युद्ध के परिणाम में जो है दोनों पक्षों को पुनः जो है अपनी अपनी पुरानी स्थितियों में वापस लौटने की संधि हो गई थी, यानी कि दोनों जो है वह बराबर रहे थे प्रथम कर्नाटक युद्ध में। ठीक है, कब हुआ था? तो 1746 से 48 के मध्य हुआ था और बाद में 1748 में यह एक्स ला सैपल की संधि हो गई थी प्रथम कर्नाटक युद्ध के परिणाम स्वरूप। बात करते हैं द्वितीय कर्नाटक युद्ध की, तो द्वितीय कर्नाटक युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनचास से सत्रह सौ चौवन के मध्य, और यह जो है भारत की स्थानीय राजनीति के स्वरूप हुआ था और इस युद्ध का अंत हुआ था पांडिचेरी की संधि के परिणाम स्वरूप। पांडिचेरी की संधि के परिणाम स्वरूप इस युद्ध का अंत हुआ था और यह पांडिचेरी की संधि हुई थी वर्ष सत्रह सौ चौवन में। परिणाम क्या निकला था इस युद्ध का? तो इसमें जो है फ्रांसीसी शक्ति को जो है वह मान्यता मिल गई थी। ठीक है, फ्रांसीसी आप कह सकते हैं कि विजेता रहे थे इस युद्ध के, उन्होंने जिसे चाहा था वही जो है भारत उन क्षेत्रों का कर्नाटक और हैदराबाद का नवाब या फिर राजा बना था। बात करते हैं अगले तृतीय कर्नाटक युद्ध की। देखिए कर्नाटक युद्ध के बारे में एक अलग से जो भी युद्ध हुए हैं उनके बारे में एक अलग से छोटे-छोटे लेक्चर आपको दे दिए जाएंगे। फिलहाल तृतीय कर्नाटक युद्ध जो हुआ था वह हुआ था सत्रह सौ अट्ठावन से लेकर के सत्रह सौ तिरसठ तक, और इसे ही सप्तवर्षीय युद्ध कहा गया था। इस सप्तवर्षीय युद्ध का अंत हुआ था पेरिस की संधि से, और यह संधि हुई थी सत्रह सौ तिरसठ में। परिणाम क्या निकला इस पेरिस संधि की बाद, पेरिस संधि का या फिर तृतीय कर्नाटक युद्ध के बाद हुई पेरिस संधि का परिणाम यह हुआ कि फ्रांसीसी जो है अब भारत में किसी भी फैक्ट्री की या किसी भी केंद्र की जो है किलेबंदी नहीं कर सकते थे। ठीक है, फ्रांसीसियों की शक्ति को काफ़ी क्षीण कर दिया गया था। अब वे, अब वे जो है भारत में सिर्फ और सिर्फ व्यापार ही कर सकते थे। बाकी अन्य क्षेत्रों में जो प्रभाव पड़े थे उसे हम वहाँ पर देखेंगे। ठीक है, प्रथम द्वितीय कर्नाटक युद्धों के जब डिस्कशन को देखा जाएगा। फिलहाल नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित घटनाओं में से कौन सी एक कालक्रम के अनुसार अंतिम स्थान पर है। ए व्यक्तिगत सत्याग्रह, बी बंबई में नौसैनिक विद्रोह, सी वेवेल योजना या फिर डी भारत छोड़ो आंदोलन। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, बंबई में नौसैनिक विद्रोह सबसे अंत में हुआ था। व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ था उन्नीस सौ चालीस में। प्रथम व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे, कमेंट करके बताइए आप लोग। बंबई में जो नौसैनिक विद्रोह हुआ था यह हुआ था वर्ष उन्नीस सौ छियालीस में। ठीक है, वेवेल योजना आई थी बताइए कब, उन्नीस सौ पैंतालीस में। और सबसे अंत में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी वर्ष उन्नीस सौ बयालीस में। तो जाहिर सी बात है सबसे अंत में वर्ष उन्नीस सौ छियालीस है जहां पर बम्बई, बम्बई में नौ सैनिकों ने विद्रोह कर दिया था। नेक्स्ट यहाँ पूछा जा रहा है कि कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है। आपके सामने ऑप्शन है, आप जो है वीडियो को पास करिए और अपना आंसर टिक करिए। चलिए फिलहाल जो है आपने अपने आंसर को टिक कर लिया होगा। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, बॉम्बे क्रॉनिकल जो है एक अंग्रेजी भाषा का समाचार था और इसके जो संपादक या फिर इसको जो प्रारंभ कर प्रारंभ करने वाले व्यक्ति थे वे थे फिरोज शाह मेहता। फिरोज शाह मेहता, ठीक है। किस भाषा का अखबार था बॉम्बे क्रॉनिकल? तो यह एक अंग्रेजी भाषा का अखबार था जिसकी शुरुआत जो है वह सर फिरोज शाह मेहता के द्वारा की गई थी। बाकी अन्य सभी सही सुमेलित हैं। इंदु प्रकाश का शुरुआत जो है एम जी रानाडे द्वारा की गई थी। नेटिव ओपिनियन की शुरुआत जो है बी एन मांडलिक के द्वारा की गई थी। ध्यान रखिएगा, कई बार यह पूछा जाता है, ठीक है। नेटिव ओपिनियन की शुरुआत बी एन मांडलिक के द्वारा की गई थी। इंडियन मिरर की शुरुआत जो है देवेंद्र नाथ टैगोर के द्वारा की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट, यहाँ पर भी सेम प्रश्न है, पूछा जा रहा है कि कौन सा बेमेल है या फिर कौन सा सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर भी आपको वीडियो को पॉज करके अपना आंसर टिक करना होगा। फिलहाल यहाँ पर जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। विटामिन ए की कमी से स्कर्वी रोग नहीं होता है, विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, विटामिन सी की कमी से किसी को भी स्कर्वी रोग हो सकता है, ठीक है। विटामिन सी का रासायनिक नाम है, बताइए क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल नाम है। क्या नाम है विटामिन सी का? एस्कॉर्बिक अम्ल। बाकी अन्य तीनों के आप रासायनिक नाम बताइए तो vitamin B six, B twelve और विटामिन ई और विटामिन ए के। देखिए, विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग होता है, विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति में कमी आ जाती है और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होने से रुधिर क्षीणता होती है या फिर एनीमिया रोग हो जाता है। और सबसे अंत में विटामिन बी सिक्स की कमी से चर्म रोग या फिर स्किन डिजीज हो जाती है, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यह भी सूचियों के रूप में ही दिया हुआ है। पूछा जा रहा है कि निम्न सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कूट की सहायता से सही आंसर को चुनना है। तो पहले सूचियों के पास जो है थोड़ा सा वीडियो पॉज करिए, फिर मैं चलता हूँ ऑप्शंस के पास। यहीं पर आप लोग मैच करा लीजिए, अलग-अलग पेज में है ना। देखिए अब यहाँ आपके सामने ऑप्शन है और यहाँ पर जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, दो एक तीन चार। आइए ऊपर से मैच करा लेते हैं। देखिए लाइकोपिन से क्या होता है बताइए? लाइकोपिन से टमाटर का जो रंग लाल है वह दिखता है लाइकोपिन के कारण, ठीक है। कैप्सेइसिन के कारण क्या होता है? जो मिर्च तीखी लगती है वह कैप्सेइसिन के कारण होती है, ठीक है। जेंथोफिल के कारण, जेंथोफिल के कारण हल्दी का रंग पीला हो जाता है और सबसे अंत में एंथोसाइनिन के कारण जो है सेब के फल में लाली आने लगती है, ठीक है। Redness in apple because of anthocyanin, ठीक है। फिर से बता दे रहा हूँ, तो लाइकोपिन के कारण जो है टमाटर का रंग टमाटर का रंग लाल हो जाता है। कैप्सेइसिन के कारण मिर्ची जो है वह तीखी लगने लगती है या फिर मिर्च की तीक्ष्णता बढ़ जाती है। जेंथोफिल के कारण हल्दी का रंग पीला दिखता है और एंथोसाइनिन के कारण सेब के फल में लाली आ जाती है। नेक्स्ट बताइए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित सूक्ष्म जीवधारियों में से कौन सा एक भोजन के विषाक्त होने के कारण उत्तरदायी है? भोजन के विषाक्त होने के लिए उत्तरदायी है। A Aspergillus, B Lactobacillus, C Clostridium botulinum, D Rhizobium.
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, भोजन के विषाक्त होने के लिए जो उत्तरदायी जीव है वह है क्लास्ट्रीडियम बाटुलम। याद कर लीजिए, भोजन के विषाक्त होने के लिए जो उत्तरदायी जीव है, सूक्ष्म जीव है, उसका नाम है क्लास्ट्रीडियम बाटुलम। बाकी बात करते हैं अन्य सभी सूक्ष्म जीवों की, तो एस्परजि-, एस्परजिलस जो है यह सिट्रिक अम्ल बनाने के काम आता है, तो लैक्टोबैसिलस जो है यह दूध से दही जमाने के काम आता है या फिर दही बनाने में काम आता है लैक्टोबैसिलस का। और सबसे अंत में राइजोबियम जो है यह नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए काम या फिर स्थिरीकरण के लिए जिम्मेदार या फिर उत्तरदायी है। ठीक है, एस्परजिलस किसके लिए उत्तरदायी है? तो सिट्रिक अम्ल बनाने के लिए उत्तरदायी है, लैक्टोबैसिलस दही बनाने के लिए, क्लास्ट्रीडियम बाटुलम जो है यह भोजन के विषाक्त होने के लिए, और सबसे अंत में राइजोबियम जो है यह नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी है। नेक्स्ट बात करते हैं, पूछा जा रहा है निम्न पर विचार करें, बहुत अच्छा प्रश्न है यह, तो जल्दी से विचार कीजिए। एक तरफ जो है कुछ परिणाम दिए हुए हैं और दूसरी तरफ उनसे संबंधित कारण दिए हुए हैं। एंडेमिक, एपिडेमिक और पेंडेमिक जो आप कोरोना काल में लगातार सुनते आए थे, बताइए जरा तो एंडेमिक, एपिडेमिक और पेंडेमिक की क्या-क्या परिभाषा या फिर कौन-कौन सा सही सुमेलित है, होता क्या है एंडेमिक, पेंडेमिक और एपिडेमिक। देखिए सही आंसर जो है वह तो है इसका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, सभी के सभी सही सुमेलित है। अब आइए सबके बारे में जानते हैं। देखिए एनेडेमिक नहीं होता है, एंडेमिक होता है। और एंडेमिक क्या होता है? तो किसी विशेष क्षेत्र या जनसंख्या में स्थायी रूप से विद्यमान कोई रोग, मान लीजिए यह कोई पर्टिकुलर क्षेत्र है और यहीं पर कोई रोग फैल गया, कोरोना बस इतने भर में होता, तो इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है एंडेमिक। ठीक है, या फिर मान लीजिए कि यह पूरा भारतीय भूभाग है और यहाँ पर जो है सिर्फ और सिर्फ जो है किसी पर्टिकुलर व्यक्ति को या फिर किसी पर्टिकुलर प्रजाति के लोगों को या फिर कुछ आदिवासियों को, मान लीजिए किसी पर्टिकुलर आदिवासी समूह में ही यह बीमारी, कोरोना की बीमारी फैलती, तो उसको कहा जाता है एंडेमिक। वहीं एपिडेमिक क्या हो जाता है? एंडेमिक के बाद की अवस्था होती है एपिडेमिक। ठीक है, जब कोई संक्रामक रोग जो किसी निश्चित जनसंख्या में कम समय में ही तेजी से फैलने लगे, ठीक है, यह पूरा क्षेत्र है, ठीक है, और इस पर्टिकुलर जनसंख्या में बहुत तेज़ी से जब किसी रोग का प्रसार होने लगता है तो इसको बोला जाता है एपिडेमिक। वहीं पेंडेमिक क्या होता है? तो पेंडेमिक जो है वह एपिडेमिक स्थिति का संपूर्ण विश्व में विस्तार होता है, जैसे कि कोरोना एक पेंडेमिक था। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पूछा जा रहा है कि एमिनियोसेंटिसिस एक प्रकार है, ए अपराध की जांच हेतु डीएनए परीक्षण का, बी गर्भवती महिलाओं में किया जाने वाला प्रसव पूर्व परीक्षण, सी एड्स से बचने की रक्षा पद्धति, या फिर डी जीन अभियंत्रण या फिर जीन टेक्नोलॉजी की नवीनतम प्रौद्योगिकी।
चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, parental testing in pregnant women, ठीक है। एमिनियोसेंटिसिस के द्वारा जो है, एमिनियोसेंटिसिस एक प्रोसीजर है, इसके माध्यम से गर्भवती महिलाओं में प्रसव पूर्व परीक्षण किया जाता है। और परीक्षण किस बात का किया जाता है, तो जेंडर का नहीं, एमिनियोसेंटिसिस के माध्यम से जो है बच्चे की बीमारी की जांच की जाती है, जैसे डाउन सिंड्रोम हो गया या फिर कुछ क्रोमोसोम डिसिमिलरिटी हो गई या फिर जैसे गुणसूत्र विषमता इत्यादि के संदर्भ में जांच की जाती है इस एमिनियोसेंटिसिस प्रोसेस के माध्यम से। नेक्स्ट पूछा जा रहा है कि निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि विकिरणों के माध्यम से मनुष्य में सबसे ज़्यादा प्रभाव मस्तिष्क पर पड़ता है। दूसरा, विकिरणों के माध्यम से मनुष्य के अंगों में सबसे कम हानि आंखों को होती है। आपको बताना है कि उपयुक्त में से कौन सा कथन सत्य है। ऑप्शन है ए केवल एक, बी केवल दो, सी दोनों एक और दो, या फिर डी न तो एक न ही दो। रेडिएशन के माध्यम से बताइए मनुष्य के सबसे ज़्यादा मस्तिष्क प्रभावित होता है और सबसे कम आँख नहीं, दो के दोनों ही जो है गलत है। देखिए, रेडिएशन या फिर विकिरण के माध्यम से सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला मनुष्य का अंग है उसकी आँख, और रेडिएशन के माध्यम से सबसे कम प्रभावित होने वाला मनुष्य का अंग है उसका मस्तिष्क। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अंतःद्रवी जालिका तथा राइबोसोम, अंतःद्रवी जालिका क्या बोलते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, तो अब बताइए अंतःद्रवी जालिका तथा राइबोसोम की भूमिका कोशिका में महत्वपूर्ण होती है क्योंकि इन्हें कोशिका का पावर हाउस माना जाता है। बी, ये कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सी, ये जीव द्रव्य को घेरे रहते हैं, या फिर डी, इनमें से कोई नहीं। चलिए, इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी है। देखिए, अंतःद्रवी जालिका और राइबोसोम या फिर इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और राइबोसोम जो है वह प्रोटीन संश्लेषण, कोशिका के अंदर प्रोटीन के संश्लेषण या फिर सिंथेसिस के लिए, सिंथेसिस की प्रक्रिया में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वहीं कोशिका का पावर हाउस जो है वह माइटोकॉन्ड्रिया को बोला जाता है। ठीक है, कोशिका का पावर हाउस किसको बोला जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को। ठीक है, और राइबोसोम और अंतर्द्रव्यी जालिका का क्या काम होता है, तो ये जो है कोशिका के अंदर जो है प्रोटीन के सिंथेसिस में महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगले प्रश्न की। यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जल से हल्का होने के कारण जल पर तैरने लगता है? A aluminium, B manganese, C magnesium या फिर डी सोडियम। चलिए, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, सोडियम का जो है घनत्व जो होता है, सापेक्ष आपेक्षिक घनत्व जो होता है वह जीरो पॉइंट नाइन सेवन है इस, और यह जो है जल से हल्का होता है, इस कारण यह जल की सतह पर तैरने लगता है।
नेक्स्ट यहाँ बताइए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन धारवाड़ क्रम की चट्टानों के संबंध में सत्य है। पिछले Test_Series में ज्योग्राफी का पूरा डिटेल से कराया गया था आप लोगों को टेस्ट नंबर 2 में, जिन्होंने नहीं देखा जा करके देख लीजिएगा। तो यहाँ ऑप्शन है ए, ये प्राचीन परतदार चट्टानें हैं, बी अरावली पर्वत का निर्माण इसी क्रम की चट्टानों से हुआ है, डी असम के पठारी भागों में ये शिलांग श्रेणी के नाम से विस्तृत है, या फिर डी सभी कथन सत्य हैं। बताइए धारवाड़ क्रम के संबंध में क्या-क्या सत्य है। चलिए इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी। वहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें बताई गई थी, ये नहीं बताया गया था, इसे याद कर लीजिए कि असम के पठारी भागों में जो शिलांग श्रेणियाँ हैं वे भी धारवाड़ क्रम का ही विस्तार हैं। ठीक है, शिलांग श्रेणी भी धारवाड़ क्रम की चट्टानें ही हैं। चलिए फिलहाल बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए धारवाड़ क्रम का निर्माण कब, किस कारण, किस क्रम की चट्टानों के अपरदन के स्वरूप हुआ था, बताइए जरा। तो आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपरदन एवं निक्षेपण के फलस्वरूप धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ था। ये भी आपको पिछली Test_Series में बताया गया है। तो सूचियां हैं, यह अंतिम प्रश्न है। इसके बाद जो है आपको नेक्स्ट लेक्चर में मिलेगा आगे से प्रश्न संख्या 26 से। तो इन सूचियों को सुमेलित करके बताइए कि कौन कौन सी जनजातियाँ किन किन, कौन कौन सी जनजातियाँ किन किन क्षेत्रों से संबंधित हैं। चलिए फिलहाल जो है इसका सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, 1 2 4 और 3। ठीक है, बोरो जनजाति यह ब्राजील, ब्राजील की है, नबा जनजाति सूडान की है, फुलानी जनजाति जो है यह पश्चिम अफ्रीका में रहती है, तो बंतू जनजाति आपकी दक्षिण अफ्रीका में रहती है। फिर से बता दूं तो बोरो जनजाति ब्राजील में, नबा सूडान में, फुलानी पश्चिम अफ्रीका में और बंतू जो है वह दक्षिण अफ्रीका की रहने वाली जनजातियां हैं। एक प्रश्न आप सभी के लिए, प्रश्न संख्या 26। यहाँ पर एक तरफ झील दी हुई है और दूसरी तरफ उनसे संबंधित नगरों को दिया गया है। पूछा गया है कौन सा बेमेल है। बढ़िया से जो है इसको आप सॉल्व करिए। फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।